नमस्कार छात्रों, मैं अनुज श्रीवास्तव अपने YouTube channel Gk Yard पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। छात्रों, एक बार फिर से मैं आपके लिए कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को लेकर आया हुआ हूँ और आज के क्वेश्चंस संविधान से रिलेटेड है और संविधान के भाग छह से राज्यपाल से संबंधित आज मैं क्वेश्चंस को कराने वाला हूँ। तो मैं चाहूँगा कि राज्यपाल से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं उसमें आपको किसी प्रकार का कोई संशय न रहे, इसके लिए आप पूरा वीडियो को जरूर देखें और क्वेश्चन को स्किप न करें। तो चलिए हम बिना देरी किए पहले प्रश्न की ओर बढ़े। पहला प्रश्न क्या पूछा गया है? पहला क्वेश्चन दे रहा है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्यपाल राष्ट्रपति के अनुमोदन के लिए किसी विधेयक को भेज सकता है। ठीक है, क्वेश्चन क्या दे रहा है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्यपाल राष्ट्रपति के अनुमोदन के लिए किसी विधेयक को भेज सकता है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि राज्यपाल कुछ विधेयक को राष्ट्रपति के विचारार्थ रख सकता है और इसी का जिक्र पूछा गया है कि किस आर्टिकल में दिया गया है। ऑप्शन ए कह रहा है कि एक सौ छाछठ, बी ऑप्शन कह रहा है कि 200, सी ऑप्शन कह रहा है कि अनुच्छेद दो सौ उनतालीस और डी कह रहा है अनुच्छेद 240। तो आर्टिकल जो 166 है उसमें साफ शब्दों में लिखा गया है कि राज्य सरकार के कार्यों का संचालन कैसे होगा, तो ये आपको ऑप्शन नहीं बनेगा। बी ऑप्शन कह रहा है कि अनुच्छेद आर्टिकल 200, अनुच्छेद जो 200 है यानी आर्टिकल जो 200 है उसमें दिया गया है कि विधेयकों पर अनुमति जो है किस प्रकार से मिल सकती है। ठीक है, यानी कि ये आपका आंसर बनेगा, ये बिल्कुल सही होगा। डी ऑप्शन दे रहा है कि सी में पहले देखिए, सी ऑप्शन दे रहा है कि आर्टिकल 239, आर्टिकल 239 में क्या है तो संघ राज्य क्षेत्रों का शासन किस प्रकार से होगा इसकी चर्चा की गई है, यानी यूनियन टेरिटरी के बारे में है, केंद्र शासित प्रदेशों के शासन के बारे में, तो ये भी ऑप्शन नहीं बनेगा। और डी में दे रहा है कि आर्टिकल 240 यानी कि कुछ संघ राज्य क्षेत्र के नियम बनाने की जो राष्ट्रपति की शक्ति है उसकी इसमें चर्चा की गई है। तो आपका सही आंसर बनेगा कौन सा, आर्टिकल 200 यानी बी नंबर ऑप्शन। अब आइए दूसरा क्वेश्चन देखिए, दूसरा क्वेश्चन क्या दिया गया है, राज्यपालों के संदर्भ में निम्न में कौन सा कथन सत्य नहीं है। ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन पूछा गया है कौन सा कथन सत्य नहीं है। पहला क्वेश्चन ऑप्शन दे रहा है कि वह राज्य की विधायिका का अंग होता है, राज्य की विधायिका का अंग होता है। जी हाँ, ये बात बिल्कुल सत्य है और अगर ये सत्य है तो ये आंसर नहीं बनेगा क्योंकि पूछा गया कि कौन सत्य नहीं है। बी ऑप्शन दे रहा है कि वह मृत्युदंड को क्षमा कर सकता है, मृत्युदंड को क्षमा कर सकता है, ये स्टेटमेंट सही नहीं है क्योंकि मृत्युदंड पर माफी करने का अधिकार सिर्फ राष्ट्रपति को है, यानी कि ये ऑप्शन बिल्कुल यहां पर गलत दिया गया है और अगर ये गलत दिया गया है, सत्य अगर नहीं है तो यही आपका आंसर बनेगा क्योंकि पूछा गया है कि कौन सा कथन सत्य नहीं है। बाकी अगर सी ऑप्शन की तरफ जाते हैं तो लिखा है कि वह राज्य के उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति नहीं करता है, ये नहीं करता है, तो जी हाँ नहीं करता है, क्योंकि उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति करने का अधिकार राष्ट्रपति को है, राज्यपाल को नहीं है। तो ये स्टेटमेंट सही है, और अगर सही है तो ये भी आंसर नहीं बन रहा है। डी में है कि उसके पास आपातकालीन शक्तियाँ नहीं है। जी बिल्कुल, उनके पास आपातकालीन शक्तियाँ नहीं है, आपातकालीन शक्तियाँ राष्ट्रपति के पास है। तो ऑप्शन सिर्फ यही एक मिल रहा है बी, वह मृत्युदंड को क्षमा कर सकता है। जी नहीं, मृत्युदंड को क्षमा नहीं कर सकता है। मृत्युदंड को क्षमा करने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ राष्ट्रपति को है आर्टिकल 72 के तहत। अब आइए हम अगला प्रश्न देखें। अगला प्रश्न क्या पूछा गया है। अगला क्वेश्चन जो तीन नंबर दिया गया है, दिया है कि भारत के एक राज्य के राज्यपाल से संबंधित निम्न कथनों पर ध्यान दीजिए। यानी राज्यपाल को लेकर जो कथन दिए गए हैं उस पर आप विचार कीजिए कि कौन सा कथन सही है और कौन सा कथन गलत है। पहला ऑप्शन दे रहा है कि उसे जन्म से भारत का नागरिक होना चाहिए। जी हाँ बिल्कुल, उसे जन्म से भारत का नागरिक होना चाहिए, क्योंकि राज्यपाल की जो योग्यता है उसमें साफ लिखा गया है कि राज्यपाल कोई तभी बन सकता है जब वह भारत का नागरिक हो। दो ऑप्शन देखिए क्या दे रहा है कि उसकी आयु कम से कम 35 वर्ष होनी चाहिए। यह भी स्टेटमेंट सही है, क्योंकि राज्यपालों की योग्यता के लिए कम से कम एज 35 साल रखा गया है। तीसरा ऑप्शन दे रहा है कि उसमें लोकसभा का सदस्य होने की योग्यता होनी चाहिए। बिल्कुल नहीं, एकदम गलत है। लोकसभा का सदस्य होने की योग्यता नहीं, उसे राज्य विधानसभा का सदस्य होने की योग्यता होनी चाहिए। लोकसभा का सदस्य होने की योग्यता ये राष्ट्रपति के लिए होती है, राज्यपाल के लिए नहीं। ये आंसर नहीं बनेगा, यानी कि तीन नहीं होगा। चार दे रहा है कि वह एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल हो सकता है। जी हाँ बिल्कुल हो सकता है। हालाँकि अगर आप देखिएगा आर्टिकल 53 तो उसमें साफ लिखा गया है कि सॉरी, यदि आप देखिएगा सिक्सटी, वन हंड्रेड सिक्सटी थ्री तो उसमें साफ लिखा गया है कि एक राज्य का एक ही राज्यपाल होगा, लेकिन परिस्थितियों के हिसाब से एक राज्यपाल को दो या अधिक राज्यों की जिम्मेवारी भी दी जा सकती है। यानी चौथा भी सही है। तो पहला, दूसरा और चौथा, ये आपके तीन स्टेटमेंट सही जा रहे हैं। और ऐसा देखेंगे कि किस ऑप्शन में है, पहला, दूसरा और चौथा। ए में देखिए एक और दो दिया है, ये नहीं होगा। बी में दिया है एक दो तीन, तीन तो नहीं होगा। एक दो चार, देखिए यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही मिल रहा है, यही आपका आंसर बनेगा। अब आइए हम नेक्स्ट प्रश्न को देखें। अगला प्रश्न क्या पूछा गया है। चौथा क्वेश्चन दे रहा है कि किसी राज्य के राज्यपाल, किसी राज्य के राज्यपाल के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। दिया है कि किसी राज्य के राज्यपाल के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला दे रहा है कि उसे राष्ट्रपति नियुक्त करता है। जी हाँ, ये स्टेटमेंट सही है।
दूसरा दे रहा है कि राष्ट्रपति की इच्छा अनुसार यह पद पर रह सकता है, ये भी स्टेटमेंट सही है, यानी कि राष्ट्रपति जब चाहे तब उसे हटा सकता है। तीसरा दे रहा है कि उसमें राज्य की कार्यपालिका शक्ति निहित होती है, जी हाँ बिल्कुल, ये भी स्टेटमेंट सही है, कार्यपालिका शक्ति उसमें निहित होती है। चौथा दे रहा है कि सामान्यतः वह पाँच वर्ष के लिए पद पर रहता है, ये भी स्टेटमेंट सही है। तो पहला, दूसरा और तीसरा और चौथा चारों स्टेटमेंट सही आ रहे हैं और ऐसा जिस ऑप्शन में होगा वही आपका आंसर बनेगा। तो ए में देखिए क्या दे रहा है, एक और दो, ये गलत हो जाएगा। बी में दे रहा है कि एक दो तीन, ये भी गलत हो जाएगा, चार होना चाहिए। सी में देखिए एक दो चार, ये भी गलत हो जाएगा क्योंकि इसमें तीन नहीं है। और डी में देखिए सभी चार हो, यानी यही आपका सही आंसर बनेगा। अब आइए हम पांचवा क्वेश्चन देखें। पांचवा क्वेश्चन दिया गया है कि संविधान के मसौदे में निर्वाचित राज्यपालों के प्रावधानों की मूल योजना को छोड़ दिया गया था क्योंकि, मतलब राज्य संविधान के मसौदे में जो निर्वाचित राज्यपालों के प्रावधान है उसकी मूल योजना को छोड़ा गया था क्यों? तो एक में दे रहा है कि इसका तात्पर्य होता है एक दूसरा निर्वाचन, जी हाँ ये सही है। दूसरा दे रहा है कि निर्वाचन प्रमुख राजनीतिक मुद्दों पर लड़ा जाता है, राजनीतिक मुद्दों पर राज्यपाल का चुनाव से कोई मतलब नहीं है, ये गलत दिया है। तीसरा दे रहा है कि निर्वाचित राज्यपाल अपने को मुख्यमंत्री से बड़ा मानता है, जी हाँ बिल्कुल, निर्वाचित राज्यपाल अपने आप को मुख्यमंत्री से बड़ा मानता है, ये भी स्टेटमेंट सही है। और राज्यपाल को संसदीय प्रणाली के अधीन ही कार्य करना था, ये भी एकदम सही है। यानी कि पहला, तीसरा और चौथा सही जा रहा है। और ऐसा अगर देखेंगे तो पहला, तीसरा और चौथा ऑप्शन सी में दिया गया है, यानी कि आपका सही आंसर होगा, बाकी सभी ऑप्शन गलत है। छठा क्वेश्चन दे रहा है कि जब एक ही व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जाता है तो उस राज्यपाल को संदेह उपलब्धियाँ और भत्ते होंगे। जैसे कि नियमानुसार एक राज्य का एक ही राज्यपाल होता है, लेकिन विकट परिस्थितियों में जब एक राज्यपाल को एक या उससे अधिक राज्यों का भी राज्यपाल बना दिया जाए तो क्या उस परिस्थिति में एक से अधिक राज्यों का जब वह राज्यपाल बन गया है तो क्या उसके वेतन और भत्तों का भी सुविधाओं का लाभ उठाएगा? यानी अगर दो जगह का राज्यपाल है तो दो जगहों का उसको भत्ता मिलना चाहिए, तीन जगहों का राज्यपाल है तो तीन जगह का भत्ता मिलना चाहिए। ऐसी बातें अगर संविधान में लिखी गई हैं तो किसके हिसाब से होगा? देखिए ऑप्शन ए दे रहा है कि राज्यपाल की इच्छा अनुसार, जी नहीं, राज्यपाल की इच्छा अनुसार नहीं चलेगा। राज्यपाल अपनी इच्छा क्यों बताएगा? क्योंकि राज्यपाल की नियुक्ति खुद दूसरा कोई करता है, तो वो ना तय करेगा कि किसी राज्य को अगर हम एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल बना रहे हैं तो उसको कितने हमको राज्यों का वेतन देना है, कितना भत्ता देना है, ये उस पर डिपेंड नहीं करेगा। बी दे रहे हैं कि राष्ट्रपति के निर्णय अनुसार, यानी राष्ट्रपति जो निर्णय ले लेगा उसके हिसाब से चलेगा, आ, ये भी बिल्कुल नहीं है। सी दे रहे हैं कि गृह मंत्रालय के निर्णय अनुसार, गृह मंत्रालय को इससे कोई मतलब नहीं है।
उसे उन राज्यों के बीच ऐसे अनुपात में आवंटित किया जाएगा जैसा राष्ट्रपति आदेश द्वारा अवधारित करेगा, यानी कि जो आदेश देगा उसके हिसाब से बातें मानी जाएगी। यानी कि डी नंबर ऑप्शन एकदम परफेक्ट जा रहा है, यही आपका आंसर बनेगा। फिर आइए हम अगला प्रश्न देखें। सातवां क्वेश्चन दे रहा है कि निम्नलिखित में से कौन राज्यपाल को पद की शपथ ग्रहण करवाता है? राज्यपाल अपना शपथ किससे लेता है, यही पूछा गया है। ए ऑप्शन दे रहा है कि भारत का राष्ट्रपति, बी दे रहा है सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, सी दे रहा है उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश और डी दे रहा है संबंधित राज्य के निवर्तमान राज्यपाल। आपका सही आंसर बनेगा सी, उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। जो राज्य का हाई कोर्ट होता है उस हाई कोर्ट का जो चीफ जस्टिस होता है वही उस संबंधित राज्य के राज्यपाल को पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलवाता है। तो सी आपका सही आंसर है। आठवां क्वेश्चन देखें। आठवां क्वेश्चन दे रहे हैं कि किसी राज्य के राज्यपाल द्वारा जारी ऑर्डिनेंस का अनुमोदन होना आवश्यक है किसके द्वारा? दे रहा है कि ए राष्ट्रपति द्वारा, बी राज्य की विधायिका द्वारा, सी राज्य के मंत्रियों के काउंसिल द्वारा और डी जो दे रहा है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर आंसर बी बनेगा, राज्य की विधायिका के द्वारा, राज्य की विधायिका के द्वारा ये आपका सही आंसर बनेगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए नौ नंबर, राज्य का राज्यपाल मंत्री परिषद के परामर्श से स्वतंत्र कार्य कर सकता है। यानी कि राज्य का जो राज्यपाल होता है वो राज्य के मंत्री परिषद के परामर्श से स्वतंत्र कार्य कौन सा कर सकता है? दे रहा है पहला कि विधानसभा में सरकार को अपना बहुमत सिद्ध करने को कह सकता है। जी हाँ, ये उसका, ये उसका कार्य हो सकता है कि विधानसभा में सरकार को बहुमत साबित करने के लिए कह सकता है। दूसरा दे रहा है कि मुख्यमंत्री को बर्खास्त करने के लिए, ये इसका स्वतंत्र कार्य नहीं है। मुख्यमंत्री को बर्खास्त करना उसका स्वतंत्र कार्य नहीं है। जब तक कि संविधान के नियमों का उल्लंघन नहीं होता है तब तक वह जो है मंत्री परिषद के परामर्श से ऐसा नहीं कर सकते हैं। तीसरा क्वेश्चन है कि भारत की राष्ट्रपति के विचारार्थ किसी विधेयक को आरक्षित करने के लिए, भारत के राष्ट्रपति के विचारार्थ किसी विधेयक को आरक्षित करने के लिए, हाँ ये जो है इसका स्वतंत्र कार्य हो सकता है, ये स्वतंत्र कार्य हो सकता है, ये किसी से पूछने की आवश्यकता नहीं, यानी कि पहला भी सही है और तीसरा भी सही आ रहा है। चौथा देखिए, विधायिका द्वारा पारित किसी विधेयक को पुनर्विचार हेतु वापस करने के लिए ये स्वतंत्र कार्य इसका नहीं है। जी हाँ, ये स्वतंत्र कार्य इसका नहीं है। पांचवा दे रहे हैं कि उच्च न्यायालय का परामर्श मांगने के लिए, उच्च न्यायालय का परामर्श मांगने के लिए, उच्च न्यायालय का परामर्श मांगने के लिए मंत्री परिषद से इसका कोई मतलब ही नहीं है।
तो यहाँ पर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे, जो भी ऑप्शन आ रहे हैं उसके हिसाब आपको सेट करना पड़ेगा। राज्य का राज्यपाल मंत्री परिषद के परामर्श से स्वतंत्र कार्य कर सकता है, ये कर सकता है बहुमत सिद्ध करने के लिए, मुख्यमंत्री को बर्खास्त करने के लिए भी कह सकता है ये मंत्री परिषद के परामर्श से, ठीक है। और सी तीसरे में है कि भारत के राष्ट्रपति के विचार किसी विधेयक को आरक्षित करने के लिए भी, और चौथा विधायिका द्वारा पारित किसी विधेयक को पुनर्विचार हेतु वापस कर सकता है। तो इस तरह से अगर देखिएगा तो इसमें एक दो तीन चार, ये चार ऑप्शन सही जा रहे हैं, पांचवा ये गलत हो रहा है। तो ऐसा ऑप्शन देखेंगे एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, ये पहला वाला ही ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, यही आपका आंसर बनेगा। फिर दसवां क्वेश्चन देखें, किसी राज्य में राज्यपाल की नियुक्ति संविधान की अनुच्छेद किसके तहत होती है? आ, राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति ए में दिया है एक सौ तिरपन, एक सौ तिरपन ये कहता है कि प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल होगा, तो ये नहीं है। एक सौ चौवन बी दे रहा है एक सौ चौवन, जिसमें लिखा गया है कि कार्यपालिका शक्ति राज्यपाल में निहित होगी, तो ये भी नहीं होगा। एक सौ पचपन जो सी दिया है उसमें होगा कि एक सौ पचपन, हाँ ये राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है इसी के तहत, यानी कि एक सौ पचपन वाला सी ऑप्शन सही है। डी रहा एक सौ छप्पन के अंतर्गत ये तो राज्यपाल की पदावधि के बारे में बातें हैं, तो आपका सही आंसर बनेगा सी। अब आइए हम नेक्स्ट प्रश्न देखें। ग्यारहवां क्वेश्चन क्या दे रहा है कि निम्न पर विचार कीजिए एवं दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। सही उत्तर इसमें से कौन सा होगा? पहला दे रहा है कि राज्यपाल अपना पद ग्रहण करने से पूर्व शपथ लेगा या प्रतिज्ञान करेगा। जी हाँ, सब पद अपना पद ग्रहण करने से पहले उसे शपथ लेना पड़ता है, पद की शपथ लेनी पड़ती है, ये सही है। शपथ या प्रतिज्ञान का प्रारूप भारतीय संविधान की तीसरी अनुसूची में है। जी हाँ, तीसरी अनुसूची में शपथ का वर्णन है, क्योंकि पहले में आपको राज्य का वर्णन है, दूसरे दूसरे में आपको वेतन का वर्णन है और तीसरे में ही शपथ का वर्णन है। तीसरा कह रहे हैं कि राज्यपाल उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश या उसकी अनुपस्थिति में ज्येष्ठता न्यायाधीश के समक्ष शपथ या प्रतिज्ञान करेगा। ये भी सही है, क्योंकि राज्यपालों को शपथ उस राज्य के हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश द्वारा ही दिलाई जाती है, और अगर मुख्य न्यायाधीश नहीं है तो जो सबसे ज्येष्ठ न्यायाधीश होगा, जो सीनियर होगा, वो कराएगा। चौथा दे रहा है कि शपथ या प्रतिज्ञान की प्रक्रिया भारतीय संविधान के आर्टिकल एक सौ उनसठ में है, ये भी सही है। यानी पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, चारों ऑप्शन बिल्कुल सही जा रहे हैं। और ऐसा देखेंगे किसमें है, पहला में दे रहे हैं कि एक दो तीन ये गलत हो जाएगा, एक तीन चार ये भी गलत हो जाएगा, सी में है एक दो चार ये भी गलत हो जाएगा, और एक दो तीन चार, देखिए यहाँ पर डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही है क्योंकि इसमें चारों सही जा रहा है। फिर बारहवां क्वेश्चन देखें, नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, एक का कथन ए और दूसरे को कारण आर नाम दिया गया है। दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर को आपको चुनना है। कथन कह रहा है कि राष्ट्रपति और राज्यपालों पर उसके किसी भी कार्य के लिए न्यायालय में मुकदमा नहीं चलाया जा सकता है। जी हाँ, बिल्कुल।
जब तक वो अपने पद पर है तब तक राष्ट्रपति और राज्यपाल पर मुकदमा दायर नहीं हो सकता है, नहीं उसे अरेस्ट किया सकता है। कारण देखिए कह रहा है कि राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है और राज्यपालों को असंवैधानिक कृत्यों के करने पर पदच्युत किया जा सकता है, यह भी सही है। यानी कथन सही है, कारण भी सही है, दोनों सही है। अब रही बात की कथन ए की व्याख्या कारण कर रहा है कि नहीं, तो आइए देखते हैं कहां पर ऐसा है। ए और आर दोनों सही हैं एवं आर ए की सही व्याख्या करता है। जी नहीं, बी यहाँ पर है कि ए और आर दोनों सही है किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं कर रहा है। जी हाँ बिल्कुल ये होगा, इससे कोई मतलब नहीं चूंकि राष्ट्रपति की बात है और राज्यपाल की बात है, दोनों में अलग अलग चीजें दी गई हैं और इसमें कारण जो दिया गया है कि कार्य पर मुकदमा नहीं चल सकता है क्योंकि असंवैधानिक कृत्यों को करने में प्रयुक्त किया सकता है, तो इसका कोई वास्ता नहीं बन रहा है, ये बिल्कुल सही नहीं जा रहा है, कारण से स्टेटमेंट्स का कोई रिलेशन नहीं बन रहा है। हालांकि दोनों सही हैं लेकिन व्याख्या नहीं हो पा रहा है सही। तेरहवां क्वेश्चन है कि निम्न में किसकी नियुक्ति राज्य का राज्यपाल नहीं करता है? राज्य का राज्यपाल किसकी नियुक्ति नहीं करता है? ए मुख्यमंत्री नियुक्त करता है, सदस्य राज्य लोक सेवा आयोग की भी नियुक्ति करता है। सी दे रहे हैं कि ए और बी दोनों, जी हाँ ये सबसे बेस्ट होगा क्योंकि मुख्यमंत्री की नियुक्ति करता है और राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति करता है, दोनों सही है। डी दे रहे हैं कि दोनों में से कोई नहीं, ये गलत है बिल्कुल, यानी कि तीसरा ऑप्शन सी नंबर जो है बिल्कुल सही है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन, चौदह नंबर क्वेश्चन दे रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी किसी राज्य के राज्यपाल को दी गई विवेकाधीन शक्तियां हैं, मतलब अपने विवेक से क्या कार्य कर सकता है। तो ए में दे रहा है कि भारत की राष्ट्रपति को राष्ट्रपति शासन अधिरोपित करने के लिए कह सकता है। जी हाँ बिल्कुल, ये एकदम सही है, इसके लिए उसे किसी से परामर्श लेने की जरूरत नहीं है, वह स्वविवेक से कार्य कर सकता है। दूसरा दिया कि मंत्रियों की नियुक्ति करना है, मंत्रियों की नियुक्ति विवेक से नहीं होता है, जबकि मुख्यमंत्री जो होता है राज्य का वही निर्देशित करता है कि किसको मंत्री बनाना है, तो ये विवेक वाला कार्य नहीं है। आ, तीसरा दे रहा है कि राज्य के विधानमंडल द्वारा पारित कतिपय विधेयकों को भारत के राष्ट्रपति के विचार के लिए आरक्षित कर सकता है, ये विवेकपूर्ण निर्णय है इसका, तीसरा विवेकपूर्ण निर्णय है। चौथा कह रहा है राज्य सरकार के कार्य संचालन के लिए नियम बनाना चाहिए। नहीं, कार्य संचालन के लिए नियम क्यों बनाएंगे जी, यानी कि स्टेटमेंट एक और तीन केवल सही है, एक और तीन, और ऐसा ऑप्शन देखिए बी नंबर में आपका जा रहा है एक और तीन, ये सही है। फिर पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिए, राज्यपाल किसके प्रति उत्तरदायी होता है? क्योंकि राज्यपालों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, इसीलिए राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रति ही उत्तरदायी होता है। और ऐसा ऑप्शन देखिए किसमें दिया है, ए में प्रधानमंत्री, बी में राष्ट्रपति, ये आपका हो गया आंसर। सोलहवां क्वेश्चन कह रहा है कि संविधान की अनुच्छेद एक सौ छप्पन में उपबंध है कि पदावधि के बारे में लिया गया है कि राज्यपाल अपने पद ग्रहण की तारीख से पांच वर्ष की अवधि तक पद पर धारण करेगा। इससे निम्नलिखित में से कौन सा निष्कर्ष निकाला जा सकता है? मतलब पांच वर्षों तक पद पर काम करेगा, इससे क्या निष्कर्ष निकाला सकता है?
पहला क्वेश्चन है, किसी राज्यपाल को उसकी पदावधि पूरी होने से पूर्व पद से नहीं हटाया जा सकता है। नहीं हटाया जा सकता है, ये तो स्टेटमेंट गलत है, हटाया जा सकता है, बिल्कुल हटाया जा सकता है। दूसरा तो है कि कोई राज्यपाल पाँच वर्ष की अवधि के बाद अपने पद पर बना नहीं रह सकता है, ये भी स्टेटमेंट गलत है, बिल्कुल बना रह सकता है। अगर उनका उत्तराधिकारी पद ग्रहण नहीं किया है तब तक वो रह सकता है। तो पहला और दूसरा दोनों सही स्टेटमेंट है, जबकि दोनों के बारे में दे रहे हैं ये गलत, ये स्टेटमेंट गलत लिख दिया है। इसका मतलब कि दोनों ही नहीं, ये आपका दोनों ही नहीं, दोनों ही स्टेटमेंट गलत हैं, तो ये आपका डी सही आंसर होगा। अब आइए देखें अगला क्वेश्चन सत्रह नंबर क्या दे रहा है कि राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष जो है संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? राज्यपाल। याद रखिएगा ये राज्यपाल होगा। फिर अठारहवां क्वेश्चन देखिए क्या दे रहा है कि किसी भारतीय राज्य की राज्यपाल से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? ध्यान दीजिएगा, कहा है कि कौन कथन सत्य नहीं है। तो ए दे रहा है कि वो भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त होता है, ये सही है स्टेटमेंट, ये सही है, तो सही है तो ये आंसर नहीं बनेगा क्योंकि पूछा है कौन सत्य नहीं है। यह एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल हो सकता है, तो ये भी स्टेटमेंट सही है, तो ये भी आंसर नहीं बनेगा। वह पाँच वर्ष तक पद पर आता है, ये भी स्टेटमेंट सही है, तो ये भी आंसर नहीं बनेगा। यदि संबंधित राज्य की व्यवस्थापिका अपने पद से हटाए जाने का प्रस्ताव स्वीकार करती है तो अपने पदावधि के पूर्व भी पदमुक्त किया जा सकता है। आ, ये सही नहीं है, ये स्टेटमेंट सही नहीं है क्योंकि व्यवस्थापिका को पद से हटाने का कोई अधिकार ही नहीं है, विधायिका कोई अधिकार दिया गया है। ये आपका जो है स्टेटमेंट सही नहीं है, तो ये आपका यही आपका आंसर बनेगा मेन। फिर उन्नीसवां क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में कौन राज्यपाल की नियुक्ति करता है? राज्यपालों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। देखिए ऐसा ऑप्शन में है कि नहीं, ए में केंद्रीय मंत्रिमंडल, बी में उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, सी दे रहा है कि लोकसभा का अध्यक्ष और डी है भारत का राष्ट्रपति। ये आपका सही आंसर है, भारत का राष्ट्रपति। बीसवां क्वेश्चन, जम्मू एवं कश्मीर के राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो जम्मू एवं कश्मीर के राज्यपाल हो या इंडिया के किसी भी राज्य का राज्यपाल हो, सबकी नियुक्ति राष्ट्रपति ही करता है। तो आइए देखते हैं ऐसा ऑप्शन। ए दे रहा है कि जम्मू एवं कश्मीर का मुख्यमंत्री, बिल्कुल गलत। बी है जम्मू एवं कश्मीर उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, बिल्कुल गलत। भारत का प्रधानमंत्री, बिल्कुल नहीं। भारत का राष्ट्रपति, जी हाँ, ये आपका सही आंसर हो गया। अब आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इक्कीसवां क्वेश्चन क्या कर है कि राज्यपाल के वेतन का जिक्र किसमें किया गया। चलिए राज्यपाल के वेतन का जिक्र ऑप्शन देखिए, ए दे रहा है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट, उसके बाद ये है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, नहीं इंडिया से इसका क्या वास्ता है, ये बिल्कुल गलत है, ये ऑप्शन सही है, ये सही जा रहा है। तो आइए देखते हैं, डी, ए और बी दोनों, जी नहीं। कॉन्टीजेंसी फंड ऑफ स्टेट ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, आपका ए ही सही आंसर होगा, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट से दिया जाता है। ठीक है, तो ए ऑप्शन सही होगा। डी चूंकि गलत इसलिए हो जाएगा कि ए और बी दोनों दिया है तो बी तो होगा ही नहीं पहले ही। बाईसवां क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक कथन, देखिए यहाँ पर क्या पूछा गया है, सही है, सही पूछा गया है। ऑप्शन देखिए, भारत में एक ही व्यक्ति को एक ही समय में दो या अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त नहीं किया सकता है, नहीं किया सकता दे दिया है। अगर किया जा सकता है दिया होता तो यही स्टेटमेंट सही होता, क्योंकि सही पूछा पूछा गया नहीं है तो ये गलत हो गया, ये आपका गलत चला गया। भारत में राज्यों के उच्च न्यायालयों के न्यायाधीश राज्य के राज्यपाल द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। भारत में राज्यों के उच्च न्यायालय के न्यायाधीश राज्य के राज्यपाल नियुक्त किए जाते हैं, राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। भारत में राज्यों के उच्च न्यायालय के न्यायाधीश राज्यपाल द्वारा नियुक्त किए जाते हैं, ये गलत है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश हो या हाई सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश हो, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश हो, सबकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, तो ये स्टेटमेंट गलत दिया है। सी, भारत के संविधान में राज्यपाल को उसके पद से हटाने हेतु कोई भी प्रक्रिया अधिकथित नहीं है, अधिकथित नहीं है, अरे अधिकथित है, ये भी स्टेटमेंट गलत है। डी, विधायी व्यवस्था वाले संघ राज्य क्षेत्र में मुख्यमंत्री की नियुक्ति उपराज्यपाल द्वारा बहुमत समर्थन के आधार पर की जाती है। विधायी व्यवस्था वाले संघ राज्य क्षेत्र में मुख्यमंत्री की नियुक्ति, अच्छा विधायी व्यवस्था वाले संघ मतलब जिन जिन राज्यों में केंद्र शासित प्रदेश हैं और वो केंद्र शासित प्रदेश अगर विधायिका वहां पर है तो मुख्यमंत्री की नियुक्ति उपराज्यपाल द्वारा बहुमत समर्थन के आधार पर की जाती है। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, ये स्टेटमेंट सही है, तो सही पूछा गया था। उसके बाद तेईसवां देखिए, निम्नलिखित में कौन भारत के राष्ट्रपति की इच्छा तक ही पद पर रह सकता है? भारत के राष्ट्रपति की इच्छा के हिसाब से राज्यपाल ही रह सकता है। वैसे तो पांच वर्ष का कार्यकाल होता है, लेकिन उससे पहले जब चाहे राष्ट्रपति इनको हटा सकता है, क्योंकि इनका पद प्रसाद पर्यंत होता है। चौबीसवां क्वेश्चन और आखिरी क्वेश्चन देखिए दे रहा है कि निम्नलिखित में से कौन स्वतंत्र भारत के किस राज्य की सर्वप्रथम महिला राज्यपाल बनी थी? तो देश की पहली महिला राज्यपाल बनने का गौरव सरोजिनी नायडू को मिला था। किस राज्य में? उत्तर प्रदेश में। याद रखिएगा, देश की पहली महिला राज्यपाल कौन सी है? सरोजिनी नायडू, जिनको की भारत कोकिला के नाम से भी जाना जाता है या नाइटिंगल ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। तो ये रहे आज के 24 क्वेश्चन जो केवल राज्यपाल से रिलेटेड थे। अगले वीडियो में मैं एक बार फिर से किसी एक टॉपिक को लेकर आपके पास आऊंगा। तब तक आप मेरे वीडियो को जो है अधिक से अधिक शेयर करें और यदि चैनल पर आप नए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे। धन्यवाद।